जो हमारे पी ब्लॉक चैप्टर में रिएक्शन थी या इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में रिएक्शन थी, उनमें से एक टाइप की रिएक्शन को हम लोगों ने पढ़ा, जिसको कहते थे आयन एक्सचेंज रिएक्शन, जिसमें से कुछ आयन होते थे और वे एक दूसरे के यौगिकों के आयनों के साथ एक्सचेंज हो जाते थे। एक आयन किसी दूसरे आयन के साथ बदल जाता था और बदलता कैसे था? एक का प्लस वाला आयन या एक का पॉजिटिव आयन दूसरे के निगेटिव आयन को होल्ड कर लेता था और दूसरे का जो पॉजिटिव आयन होता था वो पहले के निगेटिव आयन को होल्ड कर लेता था। ये रिएक्शन तभी कराई जा सकती थी जब अभिक्रिया में दिए गए दोनों अभिकारक पदार्थ, दोनों रिएक्टेंट पदार्थ स्वतः आयनों में टूट जाते हैं। लेकिन बेटा हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे पदार्थ अवेलेबल हैं जो स्वतः आयनों में टूटते नहीं। अगर हम उनकी बात भी करें कि इनको आयनों में कैसे तोड़ें, तो बेटा हम लोग इस बात को पाते हैं कि वो कंपाउंड अपने मन से आयन में नहीं टूटते। जो कंपाउंड आयन में नहीं टूटते उनको सॉल्व करने के भी नियम है। तो आज हम ऐसे यौगिकों में रिएक्शंस को पढ़ेंगे जिसमें एक कंपाउंड आयंस में ब्रेक हो सकता होगा और दूसरा कंपाउंड आयनों में ब्रेक नहीं होगा। या कभी-कभी सिचुएशन तो ऐसी आ जाएगी कि हो सकता है दोनों यौगिक आयंस में ब्रेक ना हो पाए। तो हम ऐसे पदार्थों की रासायनिक अभिक्रियाओं को कैसे पूरा कराएँ? जैसे बेटा मैं स्टार्ट करूंगा, आज केवल उस टाइप की रिएक्शन है वाटर एडिशन रिएक्शन। अब वाटर एडिशन को तो बाद में पढ़ते हैं। जैसे हमारे पास एक अभिक्रिया आ गई बेटा, रिएक्शन में हमारे पास लिखा था NaOH और हमको रिएक्शन करवानी पड़ी इसकी काहे से, CO2 से। अगर सोडियम हाइड्रोक्साइड की अभिक्रिया CO2 से करवानी पड़े, आप सभी भी तो आसान से बात है जानते हो, NaOH को आयनों में ब्रेक कर सकते हो। अभी कल के ही दिन कई बार NaOH को ब्रेक किया आयनों में, Na पे पॉजिटिव चार्ज कंट्रोल करेगा, लेगा वो, और OH पर कैसा चार्ज रखेगा, निगेटिव। तो इसको तो ऐसे ब्रेक कर सकते हैं, Na plus और OH माइनस। जबरदस्ती अपने मन से कोई काम नहीं करना है। क्या CO2 पर कभी प्लस या माइनस चार्ज देखा है? नॉर्मल सी बात है, शायद ही किसी ने देखा हो, किसी ने नहीं देखा। अब क्योंकि CO2 अगर प्लस माइनस चार्ज में टूट जाता, आपके लिए अच्छाई एक रहती, क्या रहती कि आप इसको भी आयन में ब्रेक कर लेते, इसको भी आयन में ब्रेक कर लेते, और फिर इसके बाद क्या करते, इसका पॉजिटिव इसके निगेटिव से कनेक्ट कर देते और दूसरे वाले का पॉजिटिव पहले वाले के निगेटिव से। जब हमारा दूसरा कंपाउंड या दूसरा रिएक्टेंट आयन में ब्रेक नहीं होता, उसके लिए हम बहुत छोटा सा काम करते हैं। क्या करते हैं काम, इसको ढकेंगे वाटर एडिशन, क्योंकि ये आयंस में टूट सकता है, इसको ऐसे ही रखेंगे, ये आयन में नहीं टूटता है, इसमें वाटर को जोड़ देंगे।
बेटा ध्यान से देखना, अगर इस पे वाटर को जोड़ दोगे, जोड़ना आता है ना, इसमें से वाटर को जोड़ा और बेटा जैसे ही वाटर को आपने जोड़ा, देखते हैं टोटल H2 और सी ओ दो और एक मिलकर कितना हो गया, तीन, H two C O three. अभी ये बात बताओ, H two C O three को तो आयन में तोड़ सकते हो ना, कैसे आयन में तोड़ सकते हो H two C O three को? टू एच पर प्लस चार्ज और सी ओ थ्री पर माइनस, और वो भी डबल माइनस चार्ज होता था। फिर मैं दोबारा से रिपीट करूं इस बात को, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड गैस आयन में नहीं ब्रेक हो सकता था, मैंने तुरंत ही इसकी अभिक्रिया को कराने के लिए हमने इसको जल में घोला। जल में घुलते ही कार्बोनिक एसिड बना, और ये कार्बोनिक एसिड जो है अब आयनों में क्या हो सकता है, ब्रेक हो सकता है। मैं क्या सोचता हूं, हमें अभिक्रिया NaOH और CO2 के बीच नहीं करवानी है, बल्कि हमें NaOH की अभिक्रिया H2CO3 से करवानी है, और H2CO3 ions में क्या हो जाता है, ब्रेक हो जाता है। अब आप ध्यान से देखो इस बात को, अगर मैं एक बार इसको ध्यान दूं तो मुझे क्या समझ में आता है, अभिक्रिया इस बार NaOH और H2CO3 के बीच में है, क्योंकि CO2 जल में घुलकर कौन सा एसिड बना रहा है, H2CO3। बेटा अगर अभिक्रिया करवाओगे मेरे ख्याल से इसको कंप्लीट कर सकते हो, CO3 पर डबल माइनस, H पर प्लस चार्ज आएगा, ध्यान देने वाली बात है। बेटा Na किससे जुड़ेगा, CO3 से। क्या अकेला Na CO3 से जुड़ सकता है? नहीं। कितना Na होना चाहिए, दो। तो पहला कंपोनेंट बनेगा Na2CO3। और बेटा मैं सेकंड कंपोनेंट को चेक करता हूं तो बेटा ध्यान देने वाली बात है, यहां OH है और यहां H plus है। OH और H आपस में मिलकर क्या बनाते हैं, और अभिक्रिया में जल को बैलेंस करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपने बैलेंस भी किया, 2H है, कितना OH चाहिए, 2OH, यहां दो से गुना करोगे, रिएक्शन बैलेंस होगी, 2H 2OH से अभिक्रिया करके 2H2O बनेगा। लेकिन अभी सोचने वाली बात है, अभिक्रिया में एक H2O तो मैंने अपने मन से जोड़ा था, नहीं जोड़ा था, तो हम दो H2O में से केवल कितना H2O लिखेंगे, एक। पूछेगा वो एक H2O हटाया क्यों, तो कहोगे ये H2O अभिक्रिया में लिखा थोड़ी था, वो तो हम लोगों ने अभिक्रिया को कंप्लीट करने के लिए जोड़ा था। तो मैं दोबारा से इस बात को रिपीट करूंगा कैसे, जो अभिक्रिया NaOH और CO2 के बीच में होती है वही अभिक्रिया NaOH और H2CO3 के बीच में होती है। अब इसमें से अगर इंपॉर्टेंट और समझने वाली केवल एक बात है कि जब सर ने रिएक्शन करवाई तो CO2 की जगह पर अभिक्रिया किसके साथ करवाई, H2CO3। तो मैं बेटा बताऊं, CO2 और H2CO3 दोनों सेम कंपाउंड है, दोनों अलग नहीं है। ये CO2 वायु का है और ये CO2 कहां पर घुला है, जल में। अब कहोगे सर जी CO2 जल में घुल गया तो काफी नेचर चेंज हो गया, वायु वाले CO2 का अलग मतलब होता है और जल में घुले हुए CO2 का अलग मतलब होता है। इस बात को यहां देखो, पढ़ लेते हैं इसको कैसे।
बेटा हमारे पास देखो, ध्यान दो, हमारे पास दो पात्र रखे हुए हैं। पहले पात्र में भी मैंने जल भर रखा है और दूसरे पात्र में भी मैंने जल रखा है। H two O, H two O. आप ध्यान से देखोगे, मैं आपसे क्वेश्चन मतलब पूछ रहा हूं इस बात में, इन दोनों को पी के देखोगे सेम स्वाद होगा कि नहीं होगा? होगा, दोनों में जल है। फिर मैंने क्या किया, एक में मैंने शुगर को ऐड कर दिया, एक में मैंने साल्ट को ऐड कर दिया। जैसे मैंने दोनों को घोला, अब बेटा आप अलग-अलग इनको पी करके देखोगे स्वाद में चेंज आया कि नहीं। बस इतनी बात पूछेंगे, स्वाद में चेंज किसके कारण आया है? जल के कारण या जल में जो पदार्थ डाला गया है उसके कारण? जल में जो पदार्थ डाला गया उसके कारण। इसका स्वाद मीठा हुआ, वो भी जल के कारण नहीं, चीनी के कारण या शुगर के कारण स्वाद मीठा हुआ। इसका मतलब जो जल का घोल है वो जल का नेचर नहीं बताता, वो किसका नेचर बताता है? जो पदार्थ जल में घोला जाता है। अच्छा, ये साल्टी टेस्ट का होगा, नमकीन देखने में मतलब स्वाद में आपको ऐसा लगेगा। ये नमकीन स्वाद जो है, क्या ये जल का स्वाद बता रहा है? नहीं, ये जल में घुले हुए नमक का स्वाद बता रहा है। मैं इससे क्या अंदाजा लगा रहा हूं कि जल का अपना कोई नेचर नहीं है, जो भी नेचर है ये उस पदार्थ का नेचर है जो जल में क्या है, घोला गया है। सोचो, ये H two C O three अम्ल क्या जल का नेचर है? नहीं, ये जल में जो गैस घोली गई थी जिसका नाम कार्बन डाइऑक्साइड गैस था, वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस का नेचर है। समझ रहे हो? तो ये जल नहीं है बल्कि क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस का नेचर। या ऐसा सोच सकते हैं कार्बन डाइऑक्साइड गैस कार्बोनिक अम्ल को रिप्रेजेंट करती है। अभी यहां से समझ में नहीं आएगा तो एक जगह और समझ में आएगा। फिर आपको क्या करना है, इसमें शुगर आपने डिसॉल्व कर रखी थी, इसमें साल्ट डिसॉल्व कर रखा था। अब आपने इसको हीट करना स्टार्ट किया दोनों को। बेटा दोनों को हीट करोगे, धीरे धीरे वाट, वाप, वाटर जो होगा वह वेपर में चेंज होने लगेगा। एक समय आएगा यहां से वाटर कंप्लीटली वेपराइज हो जाएगा और केवल बर्तन की तली पर क्या बचेगा, शुगर। उसका स्वाद लेके देखोगे कैसा होगा, मीठा। तो अभी भी मीठा स्वाद किसके पास है, शुगर पार्टिकल के पास। अगर वाटर के पास मीठा नेचर होता तो वाटर जब वेपर में उड़कर गया है तो वो मिठास को भी वापर, वेपर में क्या करके लेके चला जाता। लेकिन अभी भी यहां पर जो पार्टिकल, शुगर पार्टिकल पड़े हैं, वेपर बनने के बाद उनके पास अभी भी मिठास का स्वाद है। इसका मतलब है वाटर का फिर से अपना कोई नेचर नहीं रहा। वो मिठास, अगर उसका वाटर का नेचर मिठास होता तो वो अपने नेचर को क्या कर ले जाता, उड़ा ले जाता। और अब जो यहाँ शुगर पार्टिकल बचता वो मीठा ही ना होता। फिर मैं उस पर भी चलता हूं।
इस पे को भी हीट करोगे, धीरे धीरे इसका वाटर जो होगा वो वेपर फेस में चला जाएगा और बर्तन की तली पे थोड़ा सा साल्ट बचेगा। अब आप उस साल्ट को टेस्ट करके देखोगे, क्या लगता है साल्ट का टेस्ट होगा? होगा नमकीन। इसका मतलब मैं क्या सोचता हूं, क्या वाटर साल्ट के टेस्ट को लेके उड़ा है? नहीं, वाटर अपना उड़ गया है, साल्ट का टेस्ट पूरा का पूरा यहीं रखा है। मैं क्या सोच रहा हूं, वाटर का अपना कभी कोई टेस्ट नहीं रहा, ना घोलते समय और ना उसको वेपर में बदलते समय। तो इस बात को हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप किसी कंपाउंड को वाटर पे डिसॉल्व करते हैं तो कंपाउंड को वाटर में डिसॉल्व करने के बाद जो वो घोल बनता है वो किसका नेचर शो करता है? वाटर का कि जिस केमिकल को वाटर पे घोला है उसका, जिस केमिकल को वाटर पे घोला है उसका। तो ये जो कार्बोनिक एसिड है ये वाटर का नेचर शो करेगा कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस का नेचर शो करेगा? आपका आंसर होना चाहिए सर ये तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस का नेचर शो करेगा। तो अब अगर ये भी कार्बन डाइऑक्साइड गैस का नेचर शो कर रहा है तो मतलब हम कार्बन डाइऑक्साइड गैस की जगह पे इस केमिकल को क्या कर सकते हैं, रख सकते हैं। और हमने तभी NaOH के साथ जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस थी, मैंने कहा यहां आयनों में नहीं टूट रहा, इसको जल में घोलकर इसका नेचर निकाल लेते हैं। तो हमने इसको जल में घोला, इसका नेचर प्राप्त किया H2CO3, ये भी नेचर कार्बन डाइऑक्साइड का था, हमने उसी से रिएक्शन करवा दी NaOH की। वैसे भी NaOH की किससे होनी है? CO2 से। आज भी NaOH की किससे हो रही है? CO2 से। बशर्ते ये CO2 कहां पर घुला हुआ है? जल पर। तो जल का तो कोई नेचर ही नहीं है। तो आज भी अगर हम ध्यान दें तो ये NaOH की कार्बन डाइऑक्साइड से अभिक्रिया दी गई है। तो अगर इसका भी प्रोडक्ट बनाने के लिए कोई आपसे कहेगा बेटा इसका भी प्रोडक्ट बनेगा Na2CO3 plus H2O, अगर कोई व्यक्ति सोचेगा ऐसा कि हमें रिएक्शन को बैलेंस कर लेना चाहिए, हम यहां पर दो से क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। तो इस बात को ध्यान रखना, NaOH की कार्बन डाइऑक्साइड से जो अभिक्रिया होगी, NaOH की H2CO3 से वही रासायनिक अभिक्रिया होगी। तो इन दोनों रिएक्शंस में कोई डिफरेंस नहीं है। अब हमने किया केवल क्या है कि कार्बन डाइऑक्साइड को आयनों में ब्रेक करके एक फॉर्मूला बनाना चाहे, क्योंकि आयंस में अगर कंपाउंड ब्रेक होते हैं हम आयंस को एक्सचेंज कर लेते हैं और आसानी से प्रोडक्ट बना देते हैं। एक रिएक्शन इसी पर बेस्ड और रहेगी। बेटा हमारे पास एक कंपाउंड और है, इस बार मैं KOH को ले लेता हूं। हालांकि कठिन क्षार भी लिए जाएंगे, लेकिन अभी मुझे समझाना है तो हम पहले अभी तो ऐसे क्षार ले रहे हैं जिनकी रिएक्शन आसान है। हमारे पास बेटा एक कंपाउंड है सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस, के प्लस चार्ज में टूटता है, OH माइनस चार्ज में टूटता है। अब SO3 को अगर मैं चेक करूं तो बेटा आपने भी आज तक SO3 को कभी भी आयंस में टूटते हुए नहीं देखा है।
बेटा हमने ये आयन में टूटते देखा है, हालाँकि मैंने देखा है बहुत अलग सिचुएशंस में आयनों पर ये ब्रेक हो सकते हैं, लेकिन उससे भी पहले डिकम्पोज होने लगते हैं। फिलहाल मैं ये आयनों में तो टूट नहीं रहा, तो इसको काहे में घोल दिया जाए? जल में। बेटा इसको जल में घोलोगे क्या बनेगा? H two S O four. अगर H two S O four बन रहा है, इसका मतलब मैं अभिक्रिया में के ओ एच की जगह पर के ओ एच लिखूँगा और जहाँ एस ओ थ्री है मैं उसकी जगह पर क्या लिख सकता हूँ? H two S O four. अब जो अभिक्रिया के ओ एच और H two S O four के बीच होगी वही अभिक्रिया के ओ एच और एस ओ थ्री के बीच में होगी। तो पहले मैं ये अभिक्रिया को कंप्लीट करके देखता हूं। बेटा क्या कहते हो, के पर प्लस चार्ज, ओ एच पर माइनस, इधर एच टू पर प्लस चार्ज, एस ओ फोर पर डबल माइनस चार्ज। क्या कहते हो, एक के एस ओ फोर से जुड़ सकता है? नहीं, क्योंकि एस ओ फोर पर तो डबल माइनस चार्ज है। तो क्या बनेगा? के टू एस ओ फोर। और दूसरा ध्यान देने वाली बात है, एच किससे अभिक्रिया करेगा? ओ एच से। एच ओ एच बनाएगा वाटर, बनाएगा टू मॉलिक्यूल ऑफ वाटर, लेकिन एक मॉलिक्यूल ऑफ वाटर तो मैंने जोड़ा था। आप चाहें तो टू एच टू ओ भी लिख दें, रिएक्शन को बैलेंस करना इतना मायने नहीं रखता आपने यहां। तो इसका मतलब सेम प्रोडक्ट ऊपर वाली अभिक्रिया में बनने वाला है, K two S O four plus H two O. हाँ, आप चाहें तो आप इसको नहीं भी लिखें तो भी चलेगा काम, लेकिन देखो आपको बोर्ड परीक्षा में एग्जाम में रिएक्शन मिलेगी तो आप ये वाला काम, वाटर एडिशन वाला वर्क जो है, ये किसी रफ पेज पे करेंगे। और मैं एक, एक बात और बता दूँ यहाँ पर, जैसे ही आदमी रिएक्शन करने लगता है धीरे धीरे, उसको ये पता हो जाता है कि वाटर पे डिसॉल्व होने पर कौन सा एसिड बनेगा या कौन सा केमिकल बनेगा और वो कैसे आयनाइज होगा, और बहुत ही कम समय में वो रिएक्शन को कंप्लीट कर सकता है। अभी आपके लिए क्या ये पहली बार है, और क्योंकि आपके लिए पहली बार ऐसा लग सकता है कि थोड़ा सा, अ, कठिन हो रहा है, लेकिन बेटा ये मेथड है रिएक्शन का, आपको रटना नहीं पड़ेगा कभी। जैसे हमारे पास एक और रिएक्शन है, हम उसको भी चेक करेंगे, इसको मिटा लेते हैं। अगला रिएक्शन बेटा हमारे पास है, अब हम थोड़ा सा बढ़ाएँगे रिएक्शन को। बेटा मेरे पास रिएक्शन है सी ए ओ एच का होल ट्वाइज, इसको चूना कहते हैं, और इसके बाद हमने इसको डिसॉल्व करना चाहा है सल्फर डाइऑक्साइड गैस को। चूने के घोल में सल्फर डाइऑक्साइड गैस को प्रोवाइड किया जाता है। क्या होता है, कभी-कभी ऐसे रिएक्शन पूछ लेता है, क्या होता है जब चूने के घोल में सल्फर डाइऑक्साइड गैस को प्रोवाइड किया जाता है। अब चूने के घोल में से तो मैं जानता हूं, देखो क्या, सी ए पर डबल प्लस आता है और दो ओ एच होते हैं, इसलिए उस पर कैसा आता है, माइनस चार्ज। लेकिन इसका तो हम लोगों को पता नहीं, तो एक काम करें, इसको जल में घोलें।
बेटा इसको जल में घोलोगे, जल्दी से बताओ क्या केमिकल कंपाउंड बनेगा, H two S O three. अच्छा ये बताओ H two S O three बनेगा तो उसमें से H पर कैसा चार्ज आएगा, प्लस, और SO3 पर कैसा चार्ज आएगा, माइनस एस ओ थ्री। मैंने इस कंपाउंड को भी आयन में लिख लिया, इस कंपाउंड को जल में घोलने पर जो बना उसको भी आयन में लिख लिया। क्या कहते हो तुम लोग, सी ए जो है वो किससे विक्रिया करे, H से कि SO3 से? हाँ भैया तीर का निशान थोड़ा सा दूर ले चले, SO3 से। Double plus double minus cancel कर दिया प्रभाव को, केमिकल कंपाउंड बना C A S O three, calcium sulphite नाम है इसका, कैल्शियम सल्फेट नाम था SO4 जब लगता था, SO3 को सल्फाइट बोला जाता है। अभी आगे बात करेंगे, एच ओ एस से मिलेगा, टू एच टू ओ एस से मिलकर कितना एच टू ओ बनाता है, टू एच टू ओ। लेकिन हम कितना लिखेंगे, एक, एक क्यों लिखोगे यार, इससे तुमको दिक्कत क्या थी, परेशानी क्या थी इससे? अच्छा एक तुमने अलग से ऐड किया था, वो अपना वाला निकाल लेंगे जल कि भैया ये वाला हमने दिया था इसको हमें दे दो, और रिएक्शन में अपना केवल वो वाटर रखे। प्रॉब्लम तो नहीं किसी को इस चीज से? प्रॉब्लम आती है कब, उसको भी चेक करते हैं। ये टाइप आप समझ जाओगे ना इसको। अब रिएक्शन में प्रॉब्लम कब आती है, जब हमें रिएक्शन कुछ इस प्रकार से दे दी जाती है। देखो नेक्स्ट रिएक्शन, NaOH plus हमको एक कंपाउंड दिया गया N2O5, nitrogen pentaoxide. इसका नाम पढ़ना आसान था, नाइट्रोजन पांच को पेंटा, ओ को ऑक्साइड, और कुछ लोग ऐसे भी नाम पढ़ सकते थे डाई नाइट्रोजन पेंटा ऑक्साइड। देखो नाइट्रोजन का नाइट्रोजन पढ़ा है प्रीफिक्स नेम, ऑक्सीजन का सफिक्स नेम नाइट ऑक्साइड। फिलहाल रिएक्शन को कंप्लीट करवाएंगे। क्या यार इसको आयन में तोड़ सकते हो? इसको आयन में तोड़ लिया, ध्यान देना बेटा इसको Na पे प्लस OH पर, क्योंकि हर दूसरी तीसरी रिएक्शन के बाद मैं एक अलग से नियम रख दूंगा जो वाटर एडिशन पे अप्लाई होता है। सभी नियम को कंफर्म कर लेना है आज के दिन। N2O5 को क्या कर लेना चाहिए, जल में घोलना चाहिए, बिकॉज N2O5 मैंने आज तक ब्रेक होते नहीं देखा आयंस में। तो N2O5 को कहां पर घोलें, जल में। बेटा जल में घोलोगे क्या बनेगा, H two N two, sorry N two H two N two O. ये N2 सही ढंग से दिख रहा है। अब ऐसा तो एसिड ना हमने देखा है ना आपने देखा है, लेकिन हाँ अगर इसको थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश की जाए, क्या चेंज करने की कोशिश की जाए, इसमें से टू कॉमन कर लें तो अंदर क्या बचेगा, टू कॉमन करें, अंदर बचेगा H N O three. Common करना जानते हो ना, उभयनिष्ठ गुणनखंड के रूप में व्यक्त करना। क्लास एट्थ में ऐसा सवाल आया करता था मैथ में। तो उभयनिष्ठ गुणनखंड के रूप में इसको दो को कॉमन कर लिया। अब ये बताओ, इसको कभी सुना है नाम इसका? हाँ सुना है, नाइट्रिक एसिड है ये। सोरे का अम्ल भी इसको कहते हैं, शोरे का अम्ल। और एक चीज ध्यान रखो, जो कभी कभी क्या होता है, गाँव क्षेत्र में कुछ लोग आते हैं चांदी और सोने के आभूषणों की सफाई करने के लिए, एक केमिकल रखे रहते हैं, उसी से ब्रश निकाल के उसको साफ करते हैं चांदी या सोने के आभूषण, और बाद में लेके कर, करके चले जाते हैं। जानते हो वो चांदी और सोने के आभूषण साफ करने नहीं आए हैं, साफ करने आए हैं वो। थोड़ी सी बाहरी लेयर उससे छूट करके उनके घोल में चली जाती है। कुछ पैसा वो डायरेक्टली आपसे उसी समय ले लेते हैं, और कुछ पैसा उस घोल में जो आए चांदी या सोने को एक्सट्रैक्ट करके वहाँ से निकालते हैं। तो ये दो प्रकार सफाई का मतलब ये होता है। अच्छा, अब आप इसको समझ क्यों नहीं पाते हो बेटा? आपने चांदी या सोने के आभूषण को छू कर देखा है, उसमें से दो चार छह मिलीग्राम अगर कम भी हो गया, आपकी समझ में आने वाला, आपकी क्या किसी को समझ में आने वाला नहीं, जब तक वो भौतिक तुला से ए, उसको तौल के ना चेक कर ले, क्योंकि आपके यहाँ जो तराजू है वो मिलीग्राम को तो चेक नहीं करेगा। तो <laughs> आयन में ब्रेक करें इसको, इसको आयन में ब्रेक करोगे तो H पर plus charge, H N O three बना, इसको यहाँ आयन में ब्रेक करते हैं, H पर प्लस चार्ज, NO3 पर। अच्छा क्या बोलते हो, Na किससे रिएक्शन करेगा? NO3 से। Na plus है तो NO3 minus से रिएक्शन करेगा। पहला कंपाउंड NaNO3, और बेटा दूसरा कंपाउंड मैं चेक करता हूँ H किससे रिएक्शन करेगा, OH से। वैसे भी H plus OH की डिमांड करता है तो H2O। तो इस प्रकार से रिएक्शन को कंप्लीट। अब यहाँ पर बात आएगी सर जी, आप ये कह रहे थे कि उसको रिएक्शन में से एक काम कर लिया जाए, एक H2O कम लिखेंगे। बेटा अभी ये रिएक्शन बैलेंस नहीं है। क्यों बैलेंस नहीं है? देखो N कितने हैं, दो, और हमारे यहाँ N कितना है अभी एक, तो रिएक्शन को बैलेंस कर लेंगे बाद में। बाद में क्या, अब हम बैलेंस भी नहीं करेंगे। बैलेंसिंग का काम है हमें, हमारा काम है रिएक्शन समझाना, और फिर आपका काम है बैलेंसिंग देखना। नहीं आएगा तो फिर हमको बताना, हम बैलेंस करके दिखाएँगे। ये जान जाओगे रिएक्शन। तो कभी-कभी रिएक्शन में ऐसी कंडीशन आ जाया करती है जब हमको कुछ नंबर क्या करने पड़ते हैं, कॉमन। जैसे एक और रिएक्शन चेक करते हैं इधर, एक रिएक्शन हमारे पास है बेटा K O H plus C L two O seven.
ये रिएक्शन दे देता है। तो एक काम करें, N A K O H को तो हम आयन में ब्रेक कर सकते हैं, लेकिन किसको नहीं ब्रेक कर सकते, C L two O seven को। तो इसको कहां पर डिसॉल्व किया जाए, वाटर पे। तो बेटा जल्दी से देख के बताओ, H two C L two O eight common क्या है, दो, two H C L O four. अच्छा यार ये बताओ, टू एच इसको तो आयन में ब्रेक कर लेते थे, इसको आयन में ब्रेक करोगे तो H पर प्लस चार्ज और सी एल ओ फोर पर कैसा चार्ज, माइनस। समझ गए ना इसको, ना समझ पाए तो भी मैं दोबारा बताऊं इसको। भाई H पर तो प्लस चार्ज ही लगाते थे, तो सी एल ओ फोर पर कैसा चार्ज जाएगा, माइनस। अभी आप सोचोगे K plus किससे अभिक्रिया करेगा, सी एल ओ फोर से, तो पहला कंपोनेंट बनेगा K C L O four, potassium, और इसको बोलते हैं हाइपोक्लोरेट, पोटेशियम हाइपोक्लोरेट। अभी मैं आगे चेक करूंगा बेटा H plus ion किससे रिएक्शन करेगा, OH माइनस से। H plus ion OH से करेगा तो अभिक्रिया में क्या बना के तैयार करेगा, H2O। तो ये वो एसिड हैं जिनमें से कभी-कभी आपको वाटर डिसॉल्व करते हो और इसके बाद भी आपको कुछ नंबर क्या करने पड़ते हैं, कॉमन करने पड़ते हैं। तो एक काम कर लेते हैं, इनको जल्दी से नोट करते हैं और इसके बाद भी नियम चेक करते हैं क्या है। आपने कैल्शियम हाइड्रोक्साइड या जिसको कहते हैं चूने का पानी, इस पर एक पदार्थ की अभिक्रिया करवाई है जिसका फॉर्मूला है सी एल टू ओ। अब इस पदार्थ से अभिक्रिया करने के लिए कह देगा कि चूने के पानी की अभिक्रिया C L two O dichlorine monoxide बोल सकते हैं इसको, इससे करवानी है। तो अभी क्या करेंगे कि इसको आयंस में ब्रेक करना सभी जानते हैं। क्या जानते हैं इसके विषय में कि सी ए पर डबल प्लस और टू ओ एच पर कैसा चार्ज आता है, माइनस। इसको आयन में ब्रेक करने के लिए हम इसको कहां पर घोलें, जल में घोलेंगे तो देखो H two C L two O two, H two C L two O two. मुझे तो लगता है ये कॉमन वाला फॉर्मूला है, इनमें से कॉमन लोगे अगर आप टू तो आपके पास क्या बचेगा, एच सी एल ओ। दो नहीं लिख रहे हैं, जरूरत पड़ेगी उसको यूज करेंगे, जरूरत नहीं पड़ेगी उसको यूज नहीं करेंगे। चाहो तो दो लिख लो, बाकी मैं क्या कह रहा हूं कि जरूरत पड़ेगी तो यूज कर लेंगे, नहीं तो नहीं यूज करेंगे। एच पर प्लस चार्ज और सी एल ओ पर कैसा चार्ज, माइनस। क्या कहते हो सी ए, ध्यान देने वाली बात है, क्या सी ए सी एल ओ के एक मॉलिक्यूल से या एक आयन से रिएक्शन कर सकता है? नहीं। सी ए डबल प्लस है ना, तो वो सी एल ए को, सी एल ओ को दो बार ग्रहण करेगा। कैसे? सी ए सी एल ओ का होल ट्वाइस।
बेटा अच्छा ये बताओ H plus बचा ना यहाँ, यहाँ OH माइनस बचा, H plus OH minus से रिएक्शन करेगा तो क्या बना डालेगा, H2O। और रिएक्शन को जहाँ बैलेंस करने का नंबर आएगा हम बैलेंस करेंगे। ये तो वो रिएक्शन है जिनमें कॉमन से काम चल जाता है। अभी एक नेक्स्ट टाइप का आएगा इसी में से रिएक्शन, हालाँकि वो वाटर एडिशन का मेरे ख्याल से लास्ट तरीका होगा, तो उसको भी चेक करेंगे कि लास्ट टाइम पे एक और प्रकार की अभिक्रिया आ सकती है वाटर एडिशन पे, उसको कैसे हल करेंगे। देखो बेटा यहां लिखेंगे उसको रिएक्शन मैंने ज्यादातर NaOH और KOH पर क्यों लिखी है, क्योंकि हम शुरुआत छोटे सरल सूत्रों से करेंगे, लेकिन जब चैप्टर में हमको मिलेगा तो हमें चाहे जो फॉर्मूला देगा हमें उससे रिएक्शन करवा के दिखानी पड़ेगी। मैं शुरुआत छोटे ही फॉर्मूलों से करता हूं, यहां बेटर रहेगा। अभी अगर इसकी अभिक्रिया हम एक नए कंपाउंड से करवा दें जिसका नाम है बेटा Cl2, अब Cl2 नाम के कंपाउंड से करवा दोगे अगर अभिक्रिया को, तो बेटा अगर इन दोनों पदार्थों की अभिक्रिया हो तो NaOH को आप आयंस में ब्रेक कर सकते हो, लेकिन Cl2 को आयन में ब्रेक नहीं कर सकते हो। तो हम इसको फिर से कहां घोलेंगे, जल में। अच्छा जल में घोलोगे बेटा क्या बन के तैयार, H2Cl2O। ना तो H2Cl2O नाम का आज तक हमने कोई अम्ल देखा है, ना कोई कंपाउंड देखा है, और ना ही बेटा एक चीज और है, इन दोनों में कुछ कॉमन, इनमें से पूरे में से कुछ कॉमन है, क्योंकि शुरुआत के दो अवयवों में तो कॉमन दिख रहा है लेकिन लास्ट वाला नहीं दिख रहा है। तो उस सिचुएशन में बड़ा प्रॉब्लम हम लोगों को लगने लगता है। जब हमने वाटर पे डिसॉल्व भी कर दिया सब्सटेंस को, और डिसॉल्व करने के बाद भी हमको कॉमन भी ना मिला और कोई ऐसा केमिकल भी ना मिला जिसको हम आयंस में ब्रेक कर पाए, तो अब प्रॉब्लम क्या आती है, तो बेटा ऐसे क्वेश्चंस में एक प्रॉब्लम इस टाइप की आ सकती है, लेकिन वो प्रॉब्लम बहुत ही जल्द दूर हो जाएगी। अभी आप इस सूत्र को देखो, इनमें से अपने मन से ढूंढो क्या कोई फेमस एसिड आपको इसके अंदर से निकालने को मिल सकता है, कोई एक फेमस एसिड जो काफी ज्यादा फेमस हो, HCl, ये नॉर्मली सबके मन पे चला जाएगा। अभी H2 होता, S वगैरह होता, O होते तो आपके दिमाग में कौन सा एसिड आता, H2SO4। अगर H होता, N वगैरह यहां पर होते तो आपके दिमाग में कौन सा आ जाता, HNO3। तो क्योंकि इसमें से मैं एक फेमस एसिड को क्या कर सकता हूं बाहर, तो भैया इस फॉर्मूले को थोड़ा सा गोले के अंदर लिखेंगे और पहला एसिड हम बनाकर तैयार करेंगे HCl, इससे फेमस एसिड निकालेंगे। बेटा एक बात देखो जरा यहां, अगर इस पूरे फॉर्मूले से फेमस एसिड HCl को बाहर कर लिया है, अंदर अब बचा क्या होगा, अब बचा होगा एच सी एल ओ। अरे ये एसिड तो हमको मिल चुका है दो मिनट पहले, नहीं मुलाकात हुई थी, तो अब अभिक्रिया हो जाएगी। लेकिन इस बार अभिक्रिया का तरीका क्या रहा? हम पूछेंगे क्लोरीन गैस क्या एक अम्ल बनाती है? नहीं। क्लोरीन गैस जल में घुलकर कितने एसिड बनाती है? दो अम्ल बनाती है। इसका मतलब है क्लोरीन गैस एक एसिड नहीं है, बल्कि ये दो एसिड का क्या है, आपस में मिक्सचर है। नहीं समझ पा रहे इस बात को? क्लोरीन गैस यहां पर जो फॉर्मूला था ये एक एसिड को रिप्रेजेंट करता था, लेकिन क्लोरीन गैस जो है वो कितने एसिड को रिप्रेजेंट कर रही है? दो। अभिक्रिया करने का तरीका समझो अब। H पर प्लस Cl पर माइनस, H पर प्लस ClO पर माइनस। एक बार हम NaOH की अभिक्रिया पहले वाले अम्ल के, अम्ल के साथ करवाएंगे, एक बार NaOH की अभिक्रिया कौन से दूसरे वाले अम्ल के साथ अभिक्रिया करवाएंगे और तब हमारी रिएक्शन कंप्लीट मानी जाएगी। एक अम्ल पर रिएक्शन करवा दोगे रिएक्शन को कंप्लीट नहीं माना जाएगा। तो रिएक्शन को देखो कैसे हल करेंगे इसको। अच्छा बताओ, अगर पहले वाले अम्ल से NaOH की अभिक्रिया हो, क्या कहते हो, Na किससे कंबाइन करेगा? Cl से। पहला कंपाउंड बन गया NaCl। ध्यान दो, पहले वाले से हो गया। अभी एक बात और है, कहोगे सर जी HOH से अभिक्रिया करेगा क्या बनेगा? जल। इसको थोड़ी देर के लिए रोक लो, क्यों जल बनेगा उसको मैं बताऊंगा क्यों इसको नहीं लिख रहा है जल को। अब NaOH की अभिक्रिया दूसरे वाले से कराओगे तो Na किससे अभिक्रिया करेगा? ClO से, बिल्कुल सही है। तो कंपाउंड बनने के तैयार हुआ NaClO। अच्छा ये बताओ, अगर Na ने ClO से रिएक्शन किया तो अब H भी तो रिएक्शन करेगा किससे? OH से। ये वाला H भी OH से रिएक्शन करेगा, और जो मैंने कहा था दो मिनट उस जल को रोक लो, ये H भी OH से रिएक्शन करेगा। इसका मतलब दोनों बार जल बन रहा है। तो मैं यहां लिख दूं लास्ट में क्या, H2O। इससे प्रॉब्लम तो नहीं किसी को, मतलब जल देखो दो जगह बन रहा था। फिर से मैं रिपीट कर दूं अगर, तो क्लोरीन गैस को मैंने जब जल में घोला, एक ऐसा केमिकल कंपाउंड मिला जिसके विषय में मुझे किसी भी प्रकार का नॉलेज भी नहीं था और वो कॉमन भी उस पर नहीं हो सकता था। तो मैंने क्या सोचा कि मैं इससे एक फेमस एसिड को क्या कर लूंगा बाहर। जैसे मैंने फेमस एसिड को बाहर किया, हमारे पास दूसरा जो एसिड बच गया तैयार हुआ, इसमें से HCl को बाहर किया, जो बचे यहां लिख दो। अब ये दोनों एसिड हम जानते हैं, अब दोनों एसिड जानते हो, दोनों आयंस में ब्रेक हो सकते हैं। तो एक बार NaOH की अभिक्रिया पहले एसिड से, एक बार NaOH की अभिक्रिया कौन से एसिड से करवाएंगे, दूसरे एसिड से करवाएंगे। और पहले और दूसरे एसिड से करवाने पर जब Na ने पहले Cl से किया तो NaCl, फिर Na ने ClO से किया तो NaClO। बचे वाले पार्ट को चेक करें तो OH भी एक, एक बार इस H से अभिक्रिया करेगा, एक बार ये OH इस H से अभिक्रिया करेगा, दोनों बार OH H plus से अभिक्रिया करके क्या बनाएगा, जल। तो मैंने क्या सोचा कि जब दो बार मुझे जल बनाना, मैं लास्ट में जल लिख लूंगा। और कहोगे सर यहाँ पे एक H2O लिखा है, बेटा मैंने फिर से बता दिया था आपको, ये रिएक्शन को जो बैलेंस करने वाला काम है, इस पे आप प्रॉब्लम या अपने आप को टेंशन ना दें।
आप बस इस बात से मतलब रखें कि रिएक्शन में जो भी कंपाउंड बन रहे हैं वो क्या है। रिएक्शन में जैसे ही बैलेंस करने का नंबर आएगा हम बैलेंस कर लेंगे। यहाँ NaOH में टू का मल्टीप्लाई हो जाएगा, बैलेंस करने का नंबर भी आएगा तो दो का मल्टीप्लाई हो गया, और मेरे ख्याल से भी आप चेक करोगे तो रिएक्शन बैलेंस होगी। तो उससे परेशान होने की कोई खास जरूरत है नहीं हम लोगों को। तो एक काम करते हैं, ये वाला बात समझ पाए कि एक फेमस एसिड को कैसे बाहर करना है, इस पर बेस्ड एक और एग्जाम्पल को चेक करते हैं जिसमें से मुझे फेमस एसिड को बाहर करना होगा। तो इस बार मैंने क्या किया है, ये रिएक्शन है बेटा, के ओ एच की अभिक्रिया किससे हुई है, एन टू ओ फोर से। अब ये अभिक्रिया करवाएँगे तो के पर प्लस चार्ज, ओ एच पर माइनस चार्ज, एन टू ओ फोर आयनों में टूटता नहीं है तो इसको कहां पर घोल कर रखेंगे, जल में। बेटा रिएक्शन करवाओगे तो देखो H two N two O five, इसको देखने से पता चल गया H two N two O five. ऐसा तो कोई रिएक्शन हम लोगों ने देखा नहीं, इससे कोई केमिकल कंपाउंड देखा नहीं। क्या कॉमन हो सकता है? नहीं। बेटा जब कॉमन नहीं हो पाता है तो एक काम कर लेते हैं, क्यों ना वही पुराना वाला वर्क करके देखा जाए। कॉमन हो जाता तो उससे काम चल जाता, कॉमन नहीं हुआ तो फेमस एसिड को क्या करना पड़ेगा, बाहर। बेटा क्या कहते हैं, H two N two O five में से कोई भी फेमस एसिड जिसमें एच एन और ओ वगैरह हो, आपके दिमाग में है ऐसा एसिड, एच एन ओ थ्री। तो भैया हम इसमें से एक एसिड को बाहर करने जा रहे हैं जिसका नाम है एच एन ओ थ्री। अच्छा इसके अंदर बचेगा क्या, एक एच बचा, एन बचा, ओ टू। दोनों का नाम सुन लो भैया, इसका नाम नाइट्रिक अम्ल है और इसका नाम नाइट्रस अम्ल है। मैंने एक दिन तुमको बताया था कि जब भी कोई एक एलिमेंट दूसरे अवयव से जुड़कर एक से अधिक टाइप के कंपाउंड बना लेगा, हम इन दोनों के नाम कैसे पढ़ेंगे, तो कह, कह रहे थे कि जो ज्यादा क्षमतावान है इस पे इक लगेगा और जो कम क्षमतावान है उस पर अस लगेगा। देखो नाइट्रोजन ने एक हाइड्रोजन के साथ तीन ऑक्सीजन को होल्ड किया है, अर्थात चार एटम को होल्ड करके रखा है। इसने नाइट्रोजन ने दो ऑक्सीजन एक हाइड्रोजन तीन एटम को होल्ड करके रखा है, इसकी क्षमता कम है, इसमें क्षमता कैसी है, ज्यादा। नाइट्रिक अम्ल एक लगाया गया लास्ट में और इसका नाम पढ़ा गया नाइट्रस अम्ल क्योंकि इसकी क्षमता कम थी। फिलहाल दोनों एसिड हैं, ये भी आयंस में ब्रेक हो सकता है और ये भी। तो तरीका क्या रहेगा, एक बार के की अभिक्रिया इस फॉर्मूले से कराएं, एक बार के की अभिक्रिया दूसरे वाले फॉर्मूले से कराएं। पहले के का रिएक्शन, बेटा के रिएक्शन करेगा इसमें से किसके साथ, तो पहला कंपोनेंट के एन ओ थ्री। बेटा नेक्स्ट अगर मैं रिएक्शन को चेक नेक्स्ट पार्ट में इसी का देखता हूं तो अब के किससे रिएक्शन करेगा, एन ओ टू के साथ, और कंपाउंड बनाकर तैयार करेगा K N O two, potassium nitrate and potassium nitrite.
अभी आगे बेटा अब देखो, के ने NO3 से किया, के ने NO2 से अभिक्रिया किया, तब तक खिसिया के बैठ गया कौन, OH। ये गुस्सा हो गया, कहने लगा कि सब अभिक्रिया के करेगा तो हम क्या करेंगे, OH का भी अभिक्रिया करवा लेते हैं। OH बेटा किससे अभिक्रिया करेगा, S से। तो जब OH S से अभिक्रिया करता है तो क्या बनाकर तैयार करता है, H2O। तो जब भी कभी ऐसा केमिकल कंपाउंड मिलेगा, आप केमिकल कंपाउंड किसको किसको ऐसे सॉल्व कर सकते हो, Cl2 को जल में घोल सकते हो, Cl2O को जल में घोल सकते हो, Cl2O3 को जल में घोल सकते हैं, Cl2O5 को जल में घोल सकते हैं, Cl2O7 को जल में घोल सकते हो, N2O को जल में घोल सकते हो, NO को जल में घोल सकते हो, N2O3 को, N2O4 को, NO2 को, N2O5 को। बेटा मैं ऐसे लिखूं, ना जाने कितने केमिकल कंपाउंड है जिनको जल में घोलकर अब आप इस प्रकार की अभिक्रिया करवा सकते हो। इन सब अभिक्रियाओं के बाद एक और रिएक्शन मैं बताऊंगा इसमें से वाटर एडिशन पर। तो इन चीजों को हम हटा रहे हैं, मैं केवल इतनी बात बता रहा था कि इन सबको जल में घोलकर अभिक्रियाएं करवाई जा सकती हैं। एक रिएक्शन पर बहुत ध्यान रखना, जब आपसे कह दिया जाए कोई भी क्षार अभिक्रिया कौन सी गैस से करेगा, क्लोरीन से, लेकिन क्षार गर्म और कैसा होना चाहिए, सांद्र। यह सिचुएशन जब तक ना कहा जाए नॉर्मल रिएक्शन करवाई जाएगी, जैसे हम लोगों ने रिएक्शन करवाई है। लेकिन जब वो अपने मन से सिचुएशन देगा उस बात को रिप्रेजेंट करते हुए कि क्या होता है जब गर्म तथा सांद्र क्षार की अभिक्रिया क्लोरीन गैस से करवाई जाती है, तो वो क्योंकि गर्म और सांद्र वो अपने मन से कहेगा अभिक्रिया में, तो बेटा अभिक्रिया में थोड़ा सा चेंज इस बार रखना है। क्या चेंज रखना है, इस बात को हमेशा बनाए रखो। देखो क्या करते हैं इसमें, क्षार का फॉर्मूला लिख लें, कोई भी NaOH लिख लेते हैं, ये काफी फेमस है, आप लोगों ने भी बहुत सारी अभिक्रियाएं इस पर बेस्ड करवाई हैं। लेकिन जब क्लोरीन से कह दिया कि ये सांद्र भी हो और इस पर सॉरी क्षार सांद्र भी हो और गर्म भी हो, तो उस समय बेटा क्या होता है, क्लोरीन जो है पहले वायु से अभिक्रिया करता है फिर जल से अभिक्रिया करता है। बस इतनी बात थोड़ी सी ध्यान रखनी है। क्लोरीन उस समय डायरेक्ट जल से अभिक्रिया नहीं करके पर पाए, कर पा, करवाएंगे हम लोग, उसको सबसे पहले किसके साथ अभिक्रिया करवाएंगे, वायु के साथ, क्योंकि गर्म वातावरण में क्लोरीन सबसे पहले किसको लेता है, ऑक्सीजन को। वाटर पे डिसॉल्व होगा, लेकिन उसके भी पहले वो वाटर को क्या कर लेता है, ग्रहण, सॉरी ऑक्सीजन को ग्रहण करता है। तो समझ गए यहां O2 क्यों जोड़ा गया। ये केवल उस सिचुएशन पे लिखना है अभिक्रिया में जब तुमको गर्म और सांद्र सिचुएशन दे देगा और इस प्रकार की अभिक्रिया को कंप्लीट करने के लिए कहेगा। तो हम जानेंगे कि क्लोरीन ने पहले वाटर सॉरी वाटर मॉलिक्यूल से पहले ऑक्सीजन गैस को क्या किया है, उसके साथ अभिक्रिया की है। तो पहले क्लोरीन और ऑक्सीजन की अभिक्रिया हुई, जो कंपाउंड बना उसके साथ हमने वाटर को डिसॉल्व किया है। क्या होगा, पूरा जोड़ लें, पूरा बेटा जोड़ोगे तो देखो H two C L two O three फिर यार ये एसिड आ गया। अब इसमें से फिर हमने आज तक इसका नाम नहीं पढ़ा, तो फेमस एसिड बाहर करें बेटा, फेमस एसिड बाहर करवाओ जरा, तुम लोग होशियार हो काफी ज्यादा। क्या कहते हो, पहला फेमस एसिड बाहर करेंगे, बचेगा क्या? यहाँ फेमस एसिड बाहर करो पहले, क्या सा है? एच सी एल। अच्छा बचा क्या? H C L O three. इसको और अच्छा लिख लेते H C L O three. लेकिन बेटा फिर मैं दोबारा से इसको रिपीट कर रहा हूं, यह अभिक्रिया कब करके दिखानी है? जब से आपसे सिचुएशन दे कि गर्म भी करना है और पदार्थ कैसा रहना चाहिए, सांद्र रहना चाहिए। अच्छा अब अभिक्रिया में से तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, क्यों? Na पर प्लस चार्ज, OH पर माइनस चार्ज। Na सबसे पहले किससे अभिक्रिया करे? Cl से। इसको भी आयन में लिखोगे ब्रेक होता है, OH पर प्लस, H पर प्लस, Cl, तो NaCl से अभिक्रिया करेगा। फिर बताओ अब Na उधर अभिक्रिया करेगा जाके, तो NaClO3, NaClO3 sodium chloride, और इसको याद होगा सोडियम क्लोरेट पढ़ते थे इसको, ClO3 को क्लोरेट पढ़ते थे। अच्छा ये बताओ OH किससे अभिक्रिया करेगा? S से। OH वहां भी S से अभिक्रिया करेगा, तो OH S से अभिक्रिया करके क्या बना डालेगा? H2O। हाँ इस पर बेस्ड मैं एक और चीज बताऊं, जैसे आपने अभिक्रिया Cl2 की कराई है वैसे ही I2 की हो सकती है, वैसे ही अभिक्रिया Br2 की हो सकती है, वैसे ही अभिक्रिया आप F2 को ना लिखे क्योंकि इस पर बेस्ड अभिक्रियाएं ज्यादा हमारे यहाँ आती नहीं है, हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। Cl2, I2, Br2 अभिक्रियाएं ऐसे संपन्न कराई जा सकती हैं। हाँ ये होता रहेगा, बीच बीच में क्या होता रहेगा, यहां क्षार बदलता रहेगा। अभी NaOH है, KOH आ सकता है, इसके बाद CaOH का होल टू जा सकता है, BaOH का होल टू जा सकता है, और आगे बढ़ेंगे तो SiOH फ्रांसियम हाइड्रोक्साइड आ सकता है, सीजियम हाइड्रोक्साइड आ सकता है, एल्यूमिनियम का हाइड्रोक्साइड आ सकता है। तो किसी भी केमिकल कंपाउंड में से आसानी से रिएक्शन को FeOH का होल थ्राई जा सकता है, ferric hydroxide, zinc hydroxide, copper का हाइड्रोक्साइड, निकल का हाइड्रोक्साइड, मतलब अभिक्रिया को तो बहुत सारी रिएक्शन इससे कंप्लीट करवाई जा सकती हैं, लेकिन उसके लिए हमको थोड़ा सा क्या होना चाहिए, मेथड पता होना चाहिए, और ये पता होना चाहिए कि जो भी केमिकल कंपाउंड बनकर तैयार हुआ है उसको ब्रेक कैसे किया जाए। एक काम करेंगे, आप इसको लिखेंगे, जल्दी से नोट करें, हम कुछ अभिक्रियाएं देंगे और आप उसको घर से कंप्लीट करके लाओगे, तो जल्दी से इसको नोट करें। तो फिर इन ये रासायनिक अभिक्रियाएं दी गई हैं आपके लिए, आप एक काम करोगे, इन रासायनिक अभिक्रियाओं में से प्रोडक्ट वाले भाग को कंप्लीट करोगे। हाँ ये जरूर ध्यान रखना, ये गर्म और सांद्र वाली बात मैंने पहले ही बता दी थी कि उसमें से क्या करना है। तो एक काम करोगे, इसको नोट करोगे और इनको कंप्लीट भी करके लाओगे फिर, ठीक है।